bihar में राजनीतिक विस्फोट हो गया। हम्म, bihar में वास्तव में जो हुआ वो विस्फोट से कम नहीं है। ये होगा इसका संकेत तो सबको था, लेकिन सावन नहीं बीतेगा और हो जाएगा ये शायद अंदाज नहीं होगा। लेकिन नीतीश बाबू का और सावन का कुछ संयोग है। पिछली बार जब वो लालू प्रसाद यादव का को छोड़कर भाजपा के साथ आए थे तो भी सावन था, और इस बार जब उन्होंने भाजपा को छोड़ा है तब भी सावन है। तो शायद नीतीश जी को सावन सूट करता है। लेकिन अब bihar में जो नई सरकार बनने जा रही है, जिसमें rjd, jdu, कांग्रेस, वामपंथी मोर्चा, ये सब शामिल होंगे। यानी आप उसको और सरल भाषा में कहें तो इतनी पार्टी मत गिनिए, आप ये कहिए बीजे और हम जीतन राम मांझी वाले वो भी, तो आप ये कह सकते हैं अदर देन bjp bihar में लगभग जितनी पॉलिटिकल फोर्सेस हैं बड़ी, वो सब इस सरकार में शामिल होंगी। मोटे तौर पर आप ये कह सकते हैं, एक आध छोटा मोटा कहीं छूट भी सकता है। ये तस्वीर बनेगी, यानी सारे एक तरफ, bjp एक तरफ। अब यहां से रास्ता आगे जाएगा, 2024 पहला मोर्चा खुलेगा, पहला युद्ध होगा 2024 का लोकसभा का, और दूसरा युद्ध होगा ठीक एक साल बाद 2025 में विधानसभा का। क्या bjp bihar में एकला चलो की नीति अपनाने का साहस जुटा पाएगी? अब आर के सिंह कह रहे हैं कि हां हमको अकेला चलना चाहिए, हम अकेले काफी हैं। ये बड़ा विषय है। bjp अकेले लड़के भी देख चुकी है। जब लालू और नीतीश एक साथ आए थे तो bjp वर्चुअली अकेले ही लड़ी थी, तो उसको अकेले लड़ने की तासीर भी मालूम है, दुकेले लड़ने की तासीर भी मालूम है। लोग कह रहे हैं nitish kumar को कि ये पलटू राम है। आप कुछ कहिए, कोई नाम दीजिए, कोई राम बताइए उनको, लेकिन सच ये है कि bihar में भाजपा के शिविर को भी और लालू जी के शिविर को भी जरूरत दोनों को नीतीश बाबू की रहती है भरपूर।
बारात किसी की हो, बाराती किसी रंग के कपड़े पहने, इससे मतलब नहीं। दूल्हा नीतीश बाबू ही रहते हैं, ये जान लीजिए। ऐसा राजनीतिक सौभाग्य देश में कितनों को हासिल हुआ जैसा nitish kumar को हासिल है। आप उनको कुछ कहिए, कहने से कोई फर्क क्या पड़ता है भाई? <laughs> अखंड राजयोग, अखंड राजयोग, मंच पर वही बैठेंगे, सामने भाजपा बैठे और चाहे jdu rjd बैठे। ये ये अखंड राजयोग का प्रमाण है भाई। और यहीं से कुछ लोग अंदाजा लगा रहे हैं कि nitish kumar की राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा का दरवाजा भी खुलेगा। उपेंद्र कुशवाहा मोदी सरकार में मंत्री थे, एचआरडी में राज्य मंत्री थे शायद, फिर अपनी पार्टी बनाई थी उन्होंने, फिर जनता दल यूनाइटेड में चले गए और इस वक्त संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं jdu के उपेंद्र बाबू। तो उपेंद्र कुशवाहा ने एक ट्वीट किया और उसमें नीतीश जी के लिए, और उसमें उन्होंने कहा है देश आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। वहाँ से भी यह बात थोड़ा सा और जोर पकड़ी कि क्या nitish kumar 2024 के लोकसभा चुनाव में विपक्ष के चेहरे होंगे, विपक्ष के प्रतिनिधि चेहरे होंगे नरेंद्र मोदी के खिलाफ? ये एक सियासी गलियारे में अटकल घूम रही है। और एक बड़ा प्रश्न कि कांग्रेस के राहुल गांधी या तेलंगाना के चंद्रशेखर राव या टीएमसी वाली ममता जी, हिंदी पट्टी में nitish kumar इन सबसे ज्यादा स्वीकार्य होंगे, ऐसा मानने वाले बहुत हैं। ओबीसी पॉलिटिक्स का एक बड़ा चेहरा है वो, और देश के राजनीतिक समाजशास्त्र में ओबीसी का वजन क्या है ये मेरे ख्याल से जो राजनीति का कक्षा एक का विद्यार्थी है वो भी जानता है। तो क्या nitish kumar अब वहाँ से उड़ान भरेंगे राष्ट्रीय राजनीति के लिए? एक और एक जो और आयाम है जिस पर आज हम चर्चा करेंगे कि चाचा और भतीजे की निभेगी कितनी और कितनी दूर तक, कितनी और कितनी दूर तक।
तेजस्वी यादव पहले वाले तेजस्वी यादव नहीं हैं। पहले उनके पिता ने विजय हासिल की थी और इस बार जो 89 है, 79 है एमएलए, ये पराक्रम तेजस्वी का है। तो इसलिए इस बार थोड़ा कॉलर तेजस्वी का भी और ज्यादा खड़ा होगा। तो चाचा और भतीजे में कैसे निभेगी, क्योंकि तब तेजस्वी प्रॉक्सी थे, किसी की तरफ से प्रतिनिधि थे। इस बार तेजस्वी एज ए लीडर खुद सर, सरकार में शामिल होंगे, तो कैसे निभेगी, कहां तक निभेगी, ये भी एक बड़ा सवाल है। क्योंकि नीतीश जी के काम करने की अपनी शैली है और तेजस्वी यादव के राजनीति करने की एक शैली अलग है। दोनों में कैसे निभेगी, कहीं ऐसा ना हो कि बेडोलत रसा अपने उनके फाटत अंक, कौ रहीम कैसे निभे बेर केर को संक। लेकिन खैर इंदिरा जी कहा करती थी कि राजनीतिक व्यवस्थाएं ऐसी हैं, वो सीमेंट हैं जो विपरीत दिशाओं में स्थित दीवारों को जोड़ देती हैं, और हमने ऐसा कई बार देखा। लाख टके का सवाल यही, नीतीश क्यों हुए बीजेपी से दूर? ऐसा कौन सा खटका था जिसने nitish kumar को इस पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर लाके खड़ा कर दिया कि नहीं, पार्टी बचाओ। इसीलिए यह भी कहा जा रहा है कि bihar में महाराष्ट्र होता उससे पहले nitish kumar चेते, परिस्थितियां बदल दी, बाजी पलट दी। और विपक्ष के कुछ राजनेता ये भी कह रहे हैं कि ये महाराष्ट्र का जवाब है जो पटना से गया है दिल्ली। ये महाराष्ट्र का जवाब है bihar में जो हुआ, या bihar में महाराष्ट्र न दोहरा दिया जाए, कोई एकनाथ शिंदे यहां भी प्रकट हो जाए। आरसीपी सिंह का प्रकरण चल ही रहा था। क्या मानना ज्यादा ठीक होगा आपकी दृष्टि से कि दूसरा एकनाथ शिंदे ना आ जाए या महाराष्ट्र का जवाब देना था इसलिए ऐसा कर दिया?
अमिताभ जी,
वैसे भी आरसीपी सिंह अभी तीन दिन पहले कह रहे थे कि ई, ई जन्म तो छोड़ो, सात जन्म नीतीश प्रधानमंत्री नहीं बन सकते। तो तो नहीं सुनिए, ललन सिंह उस पर कह रहे थे कि ये कौन है आरसीपी?
देखिए, ये तो भविष्य के,
98 में नीतीश बाबू के पास इस जैसे चौदह अधिकारी थे, काम करते थे जिनके अंडर में। तो लड़ाई इस लेवल पर आ गई थी, इसलिए वो आ, आ, मतलब आ, जवाबी कीर्तन हो रहा था दोनों तरफ से, तो तय था कि होना है।
देखिए ये तो
ए के मिश्रा जी, आ, बाकी सब तो भविष्य के गर्भ में है, लेकिन 24 के चुनाव तक अगर ये नया कॉम्बिनेशन बना रहा जो बनने जा रहा है, तो स्थिति होगी BJP versus jdu rjd, Lalu मुला, लालू नीतीश। ठीक, bihar को जो लोग जरा भी समझते हैं राजनीतिक तौर पर, वो इस बात से सहमत होंगे कि लालू और नीतीश के एक साथ खड़े होने के बाद अभी 10 साल बाद क्या होगा ईश्वर जाने, अभी bihar में किसी के लिए बड़ी राजनीतिक जगह चुनाव में नहीं बचती, और ऐसा दिख भी चुका है, प्रमाण भी है। तो क्या 24 में इस प्रयोग का नुकसान होगा? मैं 25 तक जा ही नहीं रहा अभी, मैं लोकसभा चुनाव तक जा रहा हूं। bihar बड़ा सूबा है, इसमें 3 से ज्यादा पार्टियां हैं। खैर, एक चीज समझना बहुत जरूरी है। जनता दल के एक नेता मुझसे कह रहे थे कि अभी bjp ने वहां 15-20 दिन पहले अपने 6 मोर्चों का एक कॉन्क्लेव रखा था पार्टी के ऑर्गेनाइजेशनल, उसमें उसमें जगत प्रकाश नड्डा भी गए थे और अमित शाह जी भी गए थे। तो जगत प्रकाश नड्डा ने उसमें कहा कि आने वाले कुछ वर्षों में कोई रीजनल पार्टी बचेगी नहीं भारत में, सिर्फ भाजपा होगी। ये बयान एक अणे मार्ग में भी सुना गया, मुख्यमंत्री के यहां भी। उसके दूसरे दिन समापन भाषण उद्बोधन था अमित शाह जी का, उन्होंने अपने नेताओं से कहा कि आप 24 पे फोकस करो, 25 में क्या होगा हम तब बताएंगे। यह बयान भी एक अणे मार्ग में सुना गया। तो इसके बाद जो भी लोग राजनीति का एबीसीडी जानते हैं वो जानते हैं कि ये इस अलार्म बेल बज गई, इसके बाद भी आप बैठे रहेंगे तो सावधानी हटेगी, दुर्घटना घटेगी, महाराष्ट्र हो जाएगा, फिर विधायक गुवाहाटी मिलेंगे। ए के मिश्रा जी, ये भी तो मसला है ना।
नहीं, बिल्कुल है, बिल्कुल है।
भाई। जब इतनी बात हो गई कि हमारे हम वरना कोई सहयोगी साझीदार ऐसा बोलता है क्या कि हमारे सामने फिर कोई टिके करे सब खत्म हो जाएंगे, एको अहम द्वितीयो नास्ति। भाई ऐसा सुन के तो फिर समझदार आदमी तो भागेगा, बाद में गली बंद मिले अलग बात है, लेकिन पहले तो भागेगा। खैर, मशकूर अहमद उस्मानी साहब, आपकी पार्टी को तो चलो कुछ रिलेवेंस वहां प्रासंगिकता आ जाएगी गठबंधन में, क्यों महाराष्ट्र से जो स्थिति बनी तो bihar में उससे थोड़ी आपकी पार्टी को भी मुझे लगता है कि प्राणवायु मिलेगी, ऑक्सीजन मिलेगी। लेकिन एक बड़ा सवाल, अभी चूँकि jdu के प्रतिनिधि अभी नहीं जुड़े, लेकिन इसमें समझना चाह रहा हूँ, पिछली बार जब तेजस्वी और तेज प्रताप दोनों नीतीश की सरकार में थे, तब वो लोग तब वो लोग लालू जी के लड़के के नाते थे। मशकूर भाई मेरी बात सुनिएगा ध्यान से, ठीक? इस बार तेजस्वी bihar के सबसे बड़े नेता के तौर पर हैं। तेजस्वी से बड़ा नेता तो कोई नहीं चुनाव में, चुनाव के हिसाब से, ना भाजपा में, ना कांग्रेस में, ना jdu में। तेजस्वी अकेले हैं जो ये कह सकते हैं कि 79 सीट्स जिता के लाया मैं। तो अब वो होगा मंत्रिमंडल में। निभने पर थोड़ी सी शंका है कैसे निभेगी। भाजपा कहे, कांग्रेस कहे, लालू की पार्टी कहे, नीतीश की पार्टी कहे, बेरोजगारी फलाना ठिकाना, इन सबसे ना सरकार बनती ना इनसे छोड़ी जाती ना इनके गठबंधन जिस मीटिंग में तय होता उसमें इनकी इस मुद्दे का नाम तक नहीं आता यार। देखो है ना, ये भाषणों के लिए ठीक है, छोड़ो, इससे कोई थोड़ी ना रिश्ता बनता बिगड़ता है कि बेरोजगारी चरम पे है, ये मजाक कर रहे हो, छोड़ो, सावन में मजाक नहीं करो। bihar के लिए सावन वैसे खतरनाक होता है। गंभीर सवाल तो बाद में होगा, पहले एक सवाल मेरे दिमाग में आया है, आप की तरफ से या आपके लोगों ने जिन्होंने भी जनता दल यूनाइटेड के एमएलए को फोन किया और उनसे कहा कि चलो भाई गुवाहाटी घुमा के लाए हैं, तो ऐसी बातें कम से कम ये तो देख लेते कि टेप टाप ना हो जाए कहीं। नहीं, जो बात मशकूर अहमद कह रहे हैं वो मेरे पास भी आई है बात कि चार पांच विधायकों के साथ जो बातचीत हुई है जिसमें सारा विवरण है कि कितनी मिठाई जाएगी, कहां से आएगी, कैसे होगा और क्या उसके बदले में मिलेगा, क्या परिस्थिति स्थिति बनेगी, वो सब ये लोग टेप कर लिए। bihar की पूरी आज की राजनीति में nitish kumar अकेले ऐसे राजनेता हैं जिनके लिए दोनों घटक दल, लालू जी की पार्टी और भाजपा, दोनों इस बात के लिए अभी तक बाध्य रहे हैं कि नीतीश आपको पसंद हो या ना हो, बारात चढ़ाने की इच्छा करोगे तो दूल्हा नीतीश ही बनेंगे। हमने भाजपा को नीतीश की ऐसे ही अल्टू पलटू कहते देखा, नीतीश को महान कहते देखा भाजपा को। हमने लालू जी की पार्टी को नीतीश बाबू को बाबू को अल्टू पलटू कहते देखा, फिर उनको महान कहते देखा। लेकिन हर बार सत्य यह है कि दूल्हा नीतीश बाबू ही रहे। ठीक, इसमें तो कोई गलत बात नहीं नहीं तो तथ्य है ना विमल सिंह। कोई भरोसा नहीं, परसों आप फिर nitish kumar को जननायक बता रहे हो, ऐसी स्थिति बन जाए। नहीं, कहा जाता है बारात कोई हो दूल्हा नीतीश बाबू ही होंगे। आरसीपी सिंह उसके मूल में है, आरसीपी सिंह की भूमिका उसके मूल में है। विमल सिंह, jdu कह रहे कि आपने आरसीपी सिंह को पंप किया, उनको ताकत का इंजेक्शन लगाया और कहा चढ़ जा बेटा सूली पे, भला करेंगे राम, तू भी शिंदे बन जा। तो फिर jdu को अपना खिड़की दरवाजा बचाने के लिए ये फैसला लेना पड़ा।
देखिए मैं कहना चाहता हूँ,
हिंदी में इतना अर्थ मैं समझा। rjd और bjp सोमवार को nitish kumar को कहते पलटू, मंगल को कहते जननायक, फिर बुध को कहते पलटू, फिर बृहस्पति को कहते महान नेता। मैंने 35 साल में राजनीति को, रुक जा विमल बाबू, जितनी नजदीक से देखा, मैं सबसे बड़ा झूठ मानता हूं आइडियोलॉजिकल डिफरेंस। इस शब्द से बड़ा झूठ मैं कुछ नहीं मानता।
नहीं नहीं, वो आप सही कह रहे हैं।
आइडियोलॉजी का है कि भैया
आइडियोलॉजी, देखिए आप एक बात,
हमने शेर और बकरी, अरे एक भाई रुक जाओ, अरे अरे रुको दादा, हमने शेर और बकरी को एक ही टेबल पर ढाबे पे चाय पीते देखा, कंधे पे हाथ रख के। आप बता रहे हो आइडियोलॉजी, काहे की आइडियोलॉजी यार, छोड़ो, इन सब में कुछ नहीं रखा। मैं इस बात को नहीं समझ पा रहा, भाजपा वाले आज कह रहे nitish kumar में सौ कमियां, कल से पहले दो चार दिन पहले rjd वाले कह रहे नीतीश बाबू में सौ कमियां। मेरी गट फीलिंग कहती है कि nitish kumar का की जो, आ, की जो जन्मपत्री है वो इतनी मजबूत है कि आप उनके बारे में कुछ कहो, भाजपा और आरएलडी के लिए कह रहा हूं, आ, आ, rjd के लिए, ठीक, जाना उनके दरवाजे सबको पड़ेगा, ठीक। पिछले 20 साल से तो यही देख रहा हूं। अगर मान लीजिए nitish kumar खराब है तो भैया उनसे गांठ तोड़ो, कहते भाई हम डूबे चाहे बचे, हम नीतीश बाबू घर नहीं जाएंगे। ना ये वचन लालू दे पाए ना भाजपा दे पाई। मिश्रा जी ने कहा कि भाई अगर इतने ही हीरो थे तो ले आते अपने दम पे बहुमत। उनकी बात भी ठीक है, वो भी शर्माते, लेकिन मैं एक दूसरी बात भी जोड़ता हूं सियासत के लिए। पूरे बहुमत के माथा पच्ची में क्यों पड़ो, उसमें ज्यादा मेहनत करनी पड़ती, पूर्ण बहुमत ऐसे तो आता नहीं। जब हमको पता है कि बाकी जो नॉर्थ और साउथ पोल हैं इनमें से एक मेरे पास आएगा ही आएगा, कुंडी खटखटाएगा, भाषण कितना भी दे, और मेरे पास ये प्रेरोगेटिव हमेशा रहेगा कि मैं जब चाहूं साउथ पोल के साथ हो जाऊं, जब चाहूं नॉर्थ के पास चला जाऊं, मेरा भी कुछ पास राजयोग तब हमेशा रहेगा। तब फिर काय को इतनी मेहनत करे। खुशवंत सिंह ने एक बार कहा था कि जब मदर डेयरी पे दूध मिल रहा तो गाय काय को बांध, बांधोगे घर में।
मशकूर अहमद उस्मानी, जो बात ये ए के मिश्रा जी कह रहे हैं कि भाई आगे चल के rjd और इस jdu में इस बात को लेके क्लैश होगा कि भाई फुल फ्लेजेड rjd ही कमांड कर ले, वही मेजॉरिटी ले आए तो नीतीश की पार्टी धीरे धीरे मार्जिनलाइज हो जाएगी।
जी। देखिए इस वक्त अमिताभ
आपको क्या दिखता है? मान लीजिए एक क्षण को ललन सिंह ने या और उनसे जनता दल यूनाइटेड के लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो टेप जारी कर दिए जिसमें ये सब चीजें हैं, उस टेप का कंटेंट क्या है हम सब लोगों को तक है, लेकिन वो ये कि बिल्ली गले में घंटी कौन बांधे, jdu पहले घोषित करे फिर उसके बाद चर्चा। तो आपको नहीं लगता फिर उसमें चेहरे के लिए समस्या पैदा होगी, भारतीय जनता पार्टी को छवि का संकट पैदा होगा? चर्चा आ रही है, कथित तौर पर कहे कि भाई छह करोड़ रुपए का रेट खुला। आपका राजनीतिक अनुभव क्या कहता है, छह करोड़ का रेट ठीक है, कम है, ज्यादा है, क्या है? ये छह करोड़ का जो मामला है, bihar को बीमारू प्रदेश से क्यों समझा जाता है भाई? ये रेट कहीं खुला छह करोड़ का?
नहीं बन पाई ना।
ये हकतलफी है क्या bihar की?
bihar में, महाराष्ट्र में पचास करोड़, bihar में छह
नहीं देखिए
मिश्रा जी,
करोड़,
अमिताभ जी,
मतलब आप भोजपुरी बोली जाती है, मगही बोली जाती है, मैथिल बोली जाती है, तो ये रहे हाल भेदभाव होगा
छह करोड़ यहाँ।
नहीं नहीं अमिताभ जी देखिए, bihar की दुर्दशा मैं आपको बताऊँ।
जी। नहीं नहीं, दुर्दशा नहीं, मैं कह रहा हूं ये दुर्दशा के कारण मैं तो इस दुर्दशा से चिंतित हूं कि एमएलए का ये अपमान। बताइए, मेरा प्रश्न ये कि भाई महाराष्ट्र वाले bihar वालों को चिढ़ाएंगे नहीं? एक गंभीर विषय खड़ा होता है कि tejashwiyadav पहले जब मंत्री थे नीतीश बाबू की सरकार में, तब में और आज के तेजस्वी में जमीन आसमान का अंतर आ चुका है, कद में, अनुभव में, जमीन की जमीनी समझ में।
जी जी।
निभने में संकट पैदा होगा चाचा भतीजे में,
देखिए अभी क्या होगा ये तो
और अगर वो संकट पैदा हुआ तो सरकार की बुनियादें हिल जाएगी, क्योंकि वहां सरकार की बुनियाद जीतन राम मांझी और कांग्रेस से थोड़ी ना है। लालू और नीतीश एक साथ है तो सरकार है, नहीं तो सरकार संकट में आ जाएगी तुरंत। ये रिश्ता कब तक चल सकता है? हालांकि हालांकि वैसे तीन तलाक पर कानून आ गया, लेकिन सियासत में तो तीन तलाक पर कानून कोई लागू नहीं होता।
देखिए
तलाक तलाक तलाक, बात खत्म हो गई, वहां दूसरी कोई सुनवाई नहीं भैया, न मुकदमा है। मुझे लेकिन एक दृश्य याद आता है, नरसिंह राव की सरकार थी, झारखंड अलग नहीं हुआ था, जेएमएम के सांसद एक ही रंग की अटैची में नोट लेके पहले तो पेय पदार्थ लिए घर पे अच्छे से, मुर्गा उर्गा चापे कड़कनाथ वगैरह दिव्य रूप से, उसके बाद गाड़ी में बैठे और सरोजनी नगर बैंक पहुंचे और मैनेजर के टेबल पर ले आके सबने अपनी अपनी अटैची रख दी, बोले भाई खाता खोलो, सांसद है।
नरसिंह राव मुकदमा झेल लेते। तो ये राजनीति है, इसके अपने रंग हैं। विमल सिंह जी, बाकी जो लोगों ने आरोप प्रत्यारोप लगाए वो उस पर आपको लास्ट कमेंट में जरूर अवसर दूंगा। आ, दूसरी बात मेरे तरफ से सवाल दो हैं। एक, आ, लालू प्रसाद यादव और उनका परिवार, तेजस्वी, तेजस्वी कहिए लालू जी, अब क्या लालू जी तो अब मुख्य भूमिका में तेजस्वी हैं, tejashwiyadav और नीतीश बाबू, इन दोनों के बीच की जो युति है इसको आप 24 तक देखते हैं या 25 पार तक देखते हैं? ये दूसरा दूस, दूसरा प्रश्न जो बाकी लोगों की तरफ से मैं आवाम की तरफ से पूछ रहा हूं, सोशल मीडिया पर उसकी ध्वनि है, क्या अचानक से bihar में ईडी, सीबीआई, फेरा फेमा की गतिविधियां तो नहीं बढ़ जाएंगी? देखिए, मुझे ऐसा लगता है इस बात में किसी को ऐतराज भी नहीं होना चाहिए कि हर पार्टी चाहती है कि हम अपने दम, अपने बहुमत के साथ शासन में आए। गठबंधन प्रथम स्वीकार्यता की चीज कभी नहीं रही। पहली पसंद सबको यही, सबकी यही होती है कि हम ही आए। जब हम नहीं आ पाए तो गठबंधन की खोज होती है। इसलिए उसमें मैं इस बहस में नहीं पड़ना चाहता आज कि तेजस्वी की पार्टी ये चाहेगी या nitish kumar की पार्टी या bjp, सबको हक है पाने ये सोचने का कि हमारी सरकार बने अकेले दम, नहीं बनेगी तो गठबंधन ढूंढा जाएगा। आखिर ये गठबंधन की ही लीला है कि दशकों से नीतीश बाबू के माथे पर रोली चंदन लग रहा है, हाथ चाहे लालू जी का हो और चाहे वाजपेयी जी का रहा हो, मोदी जी का रहा हो, माथा nitish kumar का ही रहा ना। ये गठबंधन की लीला है। सरकार चाहिए तो लगाइए तिलक। जब अग्निवीर की योजना आई तो bihar में भी हिंसा हुई, ट्रेनें भी जलाई गई, नौजवान उत्तेजित थे। उसी में bjp के कोटे से दो मंत्रियों के घर पे भी पथराव हो गया। उस वक्त bjp के प्रदेश अध्यक्ष जायसवाल ने कहा कि नीतीश की पुलिस ने हमारे मंत्रियों की सुरक्षा नहीं की। एक टकराव वहां से भी शुरू हुआ और वो टकराव इतना बढ़ गया कि आज बताइए जन कितने मंत्री अग्निवीर बन गए bihar में। गठबंधन में छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखना ही पड़ता है। मैं ये नहीं समझ पा रहा कि अगर आपको nitish kumar के साथ रिश्ता बना के चलना चाहते थे आप, और आपको लगता था कि नहीं nitish kumar की जरूरत है, तो ये बोलने की जरूरत bihar की जमीन पर क्या थी कि सारे क्षेत्रीय दल खत्म हो जाएंगे, केवल हम बचेंगे?
ऐसा बोल के तो रिश्ता कैसे चलेगा? कोई भी डर जाएगा, सहम जाएगा। वही स्थिति बनी। भारतीय जनता पार्टी को अगर एक दौर था, पुराने लोग जानते होंगे, रामविलास जी कहा करते थे, चिराग के पिताजी, कि हम दही में पड़ने वाले, दूध में पड़ने वाले वो जामन है जिससे दही जमता है। फजील अहमद,
जी जी।
अब मैं कहता हूँ वो जामन अब है नीतीश बाबू। दूध किसी के पास हो, दही चाहिए तो जामन चाहिए, जामन चाहिए तो ठीक है। इसलिए 45 का मसला नहीं कि उनके पास सीट 45 आई कि 43 आई। उत्तर प्रदेश में चार बार मायावती जी चीफ मिनिस्टर हुई, उसमें एक बार अपनी मेजॉरिटी से हुई और तीन बार नीतीश बाबू वाले फार्मूले से हुई। गलत तो नहीं कहा मैंने? राजनीति है, व्यवस्थाएँ भी कई बार रास्ते लग करा देती हैं और हर बार राजनीतिक व्यवस्थाओं ने nitish kumar का रास्ते लग कराया। nitish kumar 24 में राष्ट्रीय राजनीति में अपनी कोई भूमिका तय करेंगे नहीं करेंगे, ये सब भविष्य के प्रश्न हैं। लेकिन एक बात मैं कह के बात समाप्त करूँगा, bihar में जितने चेहरे दिख रहे हैं ना इस वक्त, सुशील मोदी से लेके रविशंकर प्रसाद से लेके और नए उसमें शहनवाज तक ले लीजिए, नंदकिशोर यादव तक, सब bjp की तरफ से ले लीजिए, हम्म, ताराकांत झा और सब लोग, लालू यादव से लेके और rjd के सारे लोग ले लीजिए और नीतीश बाबू की सेना ले लीजिए। पिछले 30-40 साल से यही लोग दंड बैठक कर रहे हैं ना शासन में। bihar तरक्की क्यों नहीं कर पाया? सबको देख लिया, इसलिए अब कोई बात बचा ही नहीं जो ये कहे कि हम हमको मौका दो। सबको देख लिया। पिछले 40 साल से बता दीजिए, इनके अलावा कोई बाहर का आदमी क्या रहा मुख्यमंत्री सरकार में? नहीं ना। तो जब आप ही रहे मेरे मालिक, तो विकास की गंगा जो अभी हमारा मित्र विमल कह रहे थे कि गंगा बहादी भी कह रहे हैं, गंगा कहां है हम भी तो देखें भाई। नहीं, अब नहीं आ पाएँगे।
वहाँ लोटा पानी नहीं मिल रहा, गंगा जल बता रहे गंगा बह गई। क्या bihar हमने नहीं देखा क्या? ये हमारे पास कोई नेत्र दोष है? आप लोग कुछ नई किस्म का चश्मा लगाते हैं। सारे मानकों पर आज भी bihar सबसे कमजोर स्थिति में है, कागज में भी और जमीन पर भी। तब किसी को भरोसा हो जाए नहीं हो जाए, मुझे नहीं होता कि bihar में ये जो लीडरशिप है, प्रेजेंट लीडरशिप, ये bihar में कोई क्रांति कर देगी, मैं इस पर भरोसा नहीं कर सकता, क्योंकि सबको आजमाया जा चुका है, सबको। एक आदमी बता दीजिए जो कहे कि भाई मुझे नहीं आजमाया। मिश्रा जी सब आजमा लिए, भाजपा, rjd, jdu सब। तो ना तो लालू जी के पास अब कहने को कुछ बचा कि एक मौका और दीजिए, अब की गंगा का पता ढूंढ लिया है, अब की गंगा ले आएंगे। ना नीतीश बाबू के पास बचा, ना कांग्रेस भाजपा के पास बचा, बस ठीक। आम bihar के आदमी से पूछिए तो वो पूछ कहता है कि अरे भैया अब रहे दे, अब सब देख ले क्या हो क्या। उन्नीस बीस का फर्क, दावा इतना आप कर सकते हैं भाई ठीक है, अपराध के मामले में फर्क आया होगा। क्या विकास की चिड़िया तो अभी भी bihar में चहचहाती नहीं दिखती, उससे ज्यादा पलायन माइग्रेशन कहीं है क्या? जिस bihar ने हिंदुस्तान में इतने योग्यतम व्यक्तियों को दिया, उस bihar में सबसे ज्यादा माइग्रेशन। और कैसा माइग्रेशन? मजदूर बना के भेज रहे बाहर आप। ये bihar है। और नेता कह रहे हम लोगों को रात में नींद नहीं आती, हम लोग विकास की गंगा इतनी तेजी से bihar में बहा रहे हैं। ये ठीक नहीं। सरकार किसी की बने, मुख्यमंत्री कोई रहे, इतना बड़ा विषय नहीं हो, होता किसी प्रदेश के भविष्य के इतिहास में। आम बिहारवासी के सपने साकार होने चाहिए। bihar का मज, bihar मजदूरों के लिए नहीं जाना जाए, वहां की धरती पर काम होना चाहिए, वहां का नौजवान वहीं रहे, सरसब्ज हो, फूले फले। हरियाणा में, पंजाब में फसल काटने के लिए bihar का नौजवान जाता है, और भाजपा, कांग्रेस, सपा, बसपा वाले कह रहे, अरे ये rjd और jdu वाले कह रहे हम तो गंगा बहा दिए थे बहुत साल पहले ही। विमल बाबू, तो ये नौजवान कौन लोग हैं जो फसल काटने के लिए पंजाब और हरियाणा जाते हैं?
इनको गंगा का पता नहीं दिया आप लोगों ने कि यहाँ नहा लो, नहाओ भाई। bihar के राजनेताओं को ईमानदार होना होगा जनता के लिए। और मैं तो bihar के नौजवान लोगों से कहूँगा, वो जयप्रकाश की भूमि है, राजेंद्र बाबू की भूमि है, अपने में चेतना पैदा करिए। अवाम का नियंत्रण होना चाहिए राजनीतिक दलों पर, राजनीतिक दलों का नियंत्रण अवाम पर नहीं होना चाहिए। जिस दिन bihar में ये स्थिति पैदा हो जाएगी उस दिन से विकास का रास्ता bihar में दिखाई देगा खुलता हुआ। उससे पहले मुझे भरोसा नहीं। जाति पंथ मत मजहब से ऊपर उठकर अगर bihar वोट नहीं करेगा तो ऐसे ही लोग आएंगे, सपने बेचेंगे और सपने बेचकर चले जाएंगे, bihar वहीं की वहीं खड़ा रहेगा।